जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार MATHS GURU MANISH में। दोस्तों मैं हूँ एमके एक्सपर्ट और अभी आपको बता दें कि अभी से पंद्रह घंटे पहले जो है आ, कुल मिलाकर कहा जाए तो पंद्रह घंटे पहले bihar board के जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है, ठीक है ना, उस पर एक जानकारी अपलोड किया गया है, ठीक है। और उस जानकारी के माध्यम से हम आपको कुछ बताना चाहेंगे और कुछ जानकारी भी है और कुछ सवाल भी है हमें bihar board से, ठीक है ना। exam pattern में कुछ बदलाव किया गया है, ठीक है। और बता दें कि bihar board का एग्जाम जो है अभी से ठीक, ये वीडियो हम शूट कर रहे हैं लगभग सात बजे के आसपास, ठीक है ना। तो अभी से ठीक पंद्रह चौदह घंटे बाद जो है bihar board का एग्जाम शुरू होने वाला है और एग्जाम से चौदह घंटे पहले bihar board अपना जो है एग्जाम का पैटर्न बताता है। चौदह नहीं, चौदह घंटा पंद्रह यानी तीस घंटा पहले, लगभग तीस घंटा पहले जो bihar board अपने एग्जाम का पैटर्न बताता है कि किस पैटर्न से परीक्षा होने वाला है, ठीक है ना। हाँ देखिए, जानकारी ये है कि आप लोग को पहले से भी हम बताते आ रहे हैं कि आपका जो बोर्ड एग्जाम 2023 में होने वाला है, ठीक है ना, इसमें 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, 30 दो अंक का प्रश्न पूछा जाएगा, आठ पांच अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो ये एग्जाम का पैटर्न है जो हम लोग मतलब क्या कहा जाए तो ये इसको ऑफिशियल बिना ऑफिशियल जानकारी के जो है हम लोग इसको आधार मानकर जो है अपने अंदाजे से, ठीक है ना, अपने अनुसार बच्चों को इस माध्यम से जो है इस पैटर्न के माध्यम से हमने तैयारी कराया है, या जो भी शिक्षक हैं। बहुत लोग कह रहे थे कि साठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा, जबकि एक बार जो है पेपर में भी ये आया था कि साठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है ना। फिर अभी जो है अभी से तीस घंटे मतलब एग्जाम से लगभग तीस घंटे पहले जो है bihar board अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जो है ये अपडेट जारी करता है कि इस बार जो है 2023 के बोर्ड एग्जाम में सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा और जो दो अंक वाले प्रश्न है वो आपका जो होगा तीस होगा और जो पांच अंक वाले प्रश्न है वो आठ होगा, यानी कुल मिलाकर सौ परसेंट आपको जो है ऑप्शन चॉइस दिया गया है, ठीक है ना। यानी पचास क्वेश्चन बनाना है तो सौ पूछेगा, पंद्रह क्वेश्चन बनाना है तो तीस पूछेगा, चार क्वेश्चन बनाना है तो आठ पूछेगा, ठीक है ना। उसी प्रकार से जो साइंस वाला पेपर है उसमें सत्तर ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है। तो जो पैटर्न पहले वाला था वही पैटर्न है। अब बताइए, bihar board अपने ऑफिशियल वेबसाइट से तीस घंटे पहले जो है बच्चों को इस बात की जानकारी देता है। अब हमारा एक सवाल है bihar board से और आप लोगों से भी एक जो है, और आप लोगों को भी हम कह रहे हैं कि ये सवाल हमारा जायज है या नाजायज है, आप लोग खुद कमेंट बॉक्स में नीचे बताइएगा कि जब आप तीस घंटे पहले बच्चों को बताते हैं कि exam pattern कैसा होने वाला है, तो तीस घंटे में क्या बच्चे की तैयारी हो पाएगी? क्या तीस घंटे में बच्चे अपने exam pattern के अनुकूल तैयारी कर पाएंगे?
ठीक है, ये बहुत बड़ा सवाल है। किसी तरह से जो है ये सही नहीं है। आप मतलब bihar board को जो है कम से कम पाँच से छह महीना पहले exam pattern तय करके जो है बजाबते उनको जो है ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से जो है बच्चों को इस बात की जानकारी देनी चाहिए, ठीक है ना। हाँ, लेकिन इस पर किसी का ध्यान नहीं है। क्या फर्क पड़ता है, क्या पै-, मतलब पैटर्न है, क्या है, कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। लेकिन ये जरूरी है, बच्चों के exam pattern की जानकारी होना बच्चों को बहुत जरूरी है। आप तीस घंटे पहले बताते हैं कि एग्जाम में जो है सौ प्रतिशत ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, सौ प्रतिशत दो अंक का प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है ना, सौ प्रतिशत आठ अंक का प्रश्न पूछा जाएगा, मतलब समझ रहे हैं, ठीक है ना। ये देख लीजिए क्या है, ठीक है। तो यही जानकारी आप लोग को देना था और अब आप लोग बिल्कुल निश्चिंत होकर जो है एग्जाम की तैयारी करें। मज़ेदार तरीके से एग्जाम की तैयारी आपकी हो चुकी है, बस आपको एग्जाम देने जाना है, ठीक है। और आप सभी को एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, एकदम जाइए और एग्जाम में जाकर जो है गर्दा उड़ा दीजिए, ठीक है ना, एकदम बुखार उतार दीजिए एग्जाम का, ठीक है। और, अ, आपका जो है, अ, अभी क्लास ऑब्जेक्टिव का होना बाकी है। ऑब्जेक्टिव का क्लास जो है हो सकता है कि आज रात में हो या फिर सुबह में हो, हो सकता है कि दोनों समय हो, रात में भी हो सकता है सुबह में भी हो सकता है, लेकिन रात में दस बजे के बाद कोई क्लास नहीं होगा। और आप लोग को ये हिदायत दे रहे हैं, कड़ी हिदायत दे रहे हैं कि रात में दस बजे के बाद आपको जगने की जरूरत नहीं है। आप रात में दस बजे के बाद सो जाए आराम से, ठीक है। और कल होकर जो है आप सात बजे तक ही पढ़ाई करें, ठीक है ना। अच्छी से नींद लेना है छः सात घंटे का, इसके बाद जो है जगकर आप दो तीन घंटे पढ़ाई करें, उसके बाद रिलैक्स होकर जो आपको रिलैक्स लगे, ठीक है ना, गाना वगैरह सुने, रिलैक्स महसूस करें अपने आप को, जिसमें आपको खूब इंजॉय होता है आप वो काम करें एग्जाम से पहले। और आधा घंटा पहले आपको सेंटर पर पहुंचना है, ठीक है ना। हाँ, आधा घंटा पहले सेंटर पर पहुंचना है और वहां जाकर जो है रिलैक्स होना है, उसके बाद एग्जाम भी देना है, ठीक है। धन्यवाद।